जैन फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल प्रमोस और वारानसी में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अलहाबाद हाई कोट आरो एरो के वेकेंसी के बारे में वीडियो रिजल्ट के बारे में और यूपी पुलिस में कम्प्यूटर आपरेटर का विज्यापन जारी हो गया इसके विसे में तो फ्रेंड्स से वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें कि चैनल पर आगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल के साथ जुड़ जाए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको सबसे पहले अपडेट मिलती रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को सबसे पहले यहां पर बात करेंगे इलहाबाद हाई कोट आरो एरो की वेकनसी के बारे में आप सभी को पता है कि यहां पर जैसे आपका यूपी पीसी आरो एरो की वेकनसी जो है निकाली गई है और इसका एकजाम 11 फरवरी को है इसी प्रकार एलहाबाद हाई कोट में भी आरो एरो यानि समिक्छा अधिकारी की वेकनसी होती है तो एलहाबाद हाई कोट आरो एरो की वेकनसी एक अच्छे खासे पदों पर आपको देखने को मिलने वाली है 2024 में तो यहां पर देख लिजे एलहाबाद हाई कोट के जो न नयमूर्थी अरोण भनसाली सुप्रिम कोर्ट की जो कॉलेजियम ने की सिफारिस और राजस्थान हाई कोर्ट के वरिष्ट नयमूर्थी अरोण भनसाली इलावाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होंगे ठीक है देश के प्रधान नयाधिस डिवाई चंद्चूर की अद्ध रिष्टा वाले सुप्रीम कोट वाले कोलेजियम ने केंद सरकार से उनके नाम की सिफारिस कर दी है एलहावाद हाई कोट के मुख्य नयमूर्थी पृति पृतिंकर दिवाकर के सेवा निबृति होने के बाद से वरिष्ट नयमूर्थी मनोशकुमार गुपता कारवाहक तो इनकी न्यूक्ति के बाद आपको अलहावाद हाई कोट आरो एरो की वैकंसी अच्छे खासे पतों पर आपको देखने को मिलने जा रही है और यह वैकंसी आपको जो है जो है दो हजार चौबिस में देखने को मिलेगी और दो हजार चौबिस में आपको जनवरी के लास नेक्स्ट बात करते हैं वीडियो रिजल्ट के बारे में तो कल इसके बिसे में जो है कहा गया था कि 31 तारीक को एक बड़ा धरना होने जा रहा है तो सभी लोग वहाँ पर पहुँचे लेकिन वहाँ पर इतना ज़्यादा भेर्थी नहीं पहुँच पा है इतना भेर्थी क्या पूरी तरह से धरना या एकदम निसफल रहा ठीक है तो धरना पूरी तरह से फ्लॉप रहा और क्योल 2-4 भेर्थी वहाँ पर पहुँचे तो इतने से कुछ नहीं होने वाला है अगर आप लोग अपना रिजल्ट चाहते हैं तो नमबर आफ केंडिडेट्स देखे जादा होते हैं तब आयोग में बात आपकी सुनी जाती है वहना धरना का कोई प्रभाव नहीं पड़ता दो-चार भेर्थी जाने का मतलब कुछ नहीं है तो वीडियो का रिजल्ट कब तक आने की उमीद है आप लोग पूछ रहे हैं तो वीडियो का रिजल्ट के बारे अभी कोई अपडेट नहीं बता सकते हैं कब तक आएगा लेकिन हाँ आगे कोई अपडेट होगा इसके बिसे में आपके साथ जरूर शेयर करेंगे नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ यूपी पुलिस तो यहाँ पर अनरक्षित के लिए सीटों की संख्या है आपका 381, EWS के लिए निक्यानवे है अन्य पिश्डावर के लिए 249 है अन्सूचित जात के लिए 193 है और अन्सूचित जन जात के लिए 16 है और टोटल मिलाकर 930 पदों पर विज्ञापन जारी हुआ है यहाँ पर कम्प्यूटर आपरेटर ग्रेड एक पद पर भरती है तो पूरु से ओं महिला भरतियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है और देखें यहाँ पर आवेदन कब से प्रारम होंगे आवेदन 7 जनवरी 2024 से आवेदन प्रारम होंगे और आवेदन सुल्क जमा करने की अंतिम्तिती 28 जनवरी है और इसमें संसोधन करने की अंतिम्तिती 30 जनवरी 2024 है तो यूपी पुलिश यहाँ पर कांस्टेबल के बाद आपका एक नया विज्ञापन जारी किया गया है कंप्यूटर आपरेटर यानि ग्रेड ए ठीक है तो काफी अच्छे पदों पर वैकेंसी निकाली गई है आपके 930 पदों पर विज्ञापन जारी किया गया है नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर लेकपाल रिजल्ट के बारे में तो लेकपाल रिजल्ट देखिए आज आप देर साम तक ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं वेपियो 1464 की जो परिक्षा है कब होगी इसकी साट लिस्टिंग हो गई है तो यह विलेज पंचाथ आफिसर की परिक्षा आपको फरवरी मन्थ में देखने को मिल सकती है अगर फरवरी मन्थ तक आपके छोटे बड़े एक्जाम करें जैसे एक्सरे टेक्निशन डेंटिस्ट होगा रखा अगर इसी के बीच इसका एक्जाम होता है तो ठीक है वरना आपका चुनाओ के बाद एक्जाम होने की पोसिबिल्टी है लेकिन आप फरवरी मन्थ मानके तयारी करिए आप फरवरी में आपका एक्जाम है इसी चीशको आप मानके तयारी करिए तो बहतर होगा फरवरी में उमीद है आपके एक्जाम हो शकते है और UPSI के एक वड़ी वेकंसी आपको 2024 में देखने को मिलेगी यह जो आपका विग्यापन कम्प्यूटर आपरेटर का जारी हुआ है इसी के बाद जिससे 7 जनवी से स्टार्ट होने वाला है तो इसी के रेंज में आपको लगभग 10 से 15 जनवी तक आपको UPSI के एक बड़ी वेकंसी देखने को मिलने वाली है तो फ्रेंट से जा रही आज की वीडियो अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे है चैनल के साथ जुड़ जाएए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को प्रेस करें जाकर आपको सबसे पहले अपडेट मिलती रहे ठीक है तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम खुस रही है